नमस्कार, न्यूज लाइन में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ Vipnesh Mathur. लगा था साल 2015 भारत के लिए खुशियाँ लेकर आएगा, मगर सीमा से लेकर समंदर तक जिस तरह हलचल हो रही है उसे देखकर कुछ और ही तस्वीर बनती नजर आ रही है। और उससे भी गंभीर बात ये, हमारे देश में ऐसे मुद्दों पर भी सियासत शुरू हो जाती है। आतंकी घटनाओं को लेकर जैसा देश में देखने को मिल रहा है वो वाकई एक गंभीर मसला है। सीमा पर लगातार फायरिंग जारी है और समंदर के रास्ते भी मौत का सामान भारत भेजने की कोशिश की जा रही है। हवाई जहाजों को निशाना बनाने की खबरें सामने आ रही हैं और इन सब के बीच कोई नाम आता है तो वो है पाकिस्तान का। इन सब के बीच अमेरिका ने पाकिस्तान को आतंकवाद पर क्लीन चिट दे दी है।
कभी सीज फायर का उल्लंघन, कभी ईमेल, कभी खत तो कभी फोन कॉल्स के जरिए भारत में आतंक फैलाने की फिराक में रहते हैं आतंकी। और कई बार तो वो अपनी नापाक हरकत में कामयाब भी हो चुके हैं और एक बार फिर से आतंकियों ने वही रास्ता अख्तियार किया है। आतंकियों ने भारत में घुसकर 26/11 मुंबई हमले को अंजाम देकर खूनी खेल खेला था और एक बार फिर इसी तरीके से 26/11 जैसे हमले को अंजाम देने की कोशिश की गई, जिसे वक्त रहते भारतीय तटरक्षकों ने नाकामयाब कर दिया। और आपको बता दें कि बीते 31 दिसंबर को करीब रात के 12 बजे भारतीय तटरक्षक बलों ने पोरबंदर से तीन सौ पैंसठ किलोमीटर की दूरी पर एक संदिग्ध बोट देखी थी। तटरक्षक बलों के मुताबिक चेतावनी देने के बाद नाव में सवार लोग छिप गए और अचानक नाव में एक जोरदार धमाका हुआ। नाव आग के गोले में तब्दील होकर समुद्र में डूब गई और उसके बाद से अब बयानों का बाजार गर्म है। रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर ने इसे एक संदिग्ध आतंकी कार्रवाई बताया है। साथ ही उन्होंने भारतीय तटरक्षक बलों की प्रशंसा करते हुए कहा कि यह उनका सही समय पर लिया गया सही कदम था। पर्रिकर ने कहा, वो नाव करीब 12 घंटे से ज़्यादा समय से निगरानी पर थी, जिसको बहुत जल्द रोक दिया गया। परिकर ने कहा, जिस तरह नाव पर सवार लोगों ने आत्महत्या की, उससे यह साफ़ ज़ाहिर होता है कि वे आतंकी थे, नहीं तो ऐसी हालत में ड्रग्स ले जा रहे तस्कर भी आत्मसमर्पण कर देते हैं। नाव जिस रास्ते से जा रही थी, वो सामान्य मार्ग नहीं था, क्योंकि तस्कर भी व्यस्त मार्ग चुनते हैं ताकि वे भीड़ में पहचाने ना जा सकें। वहीं पाकिस्तान का कहना है कि भारत अपनी ओर से कयास लगा रहा है, हमारी ओर से ऐसा कुछ भी नहीं किया गया। मगर दुर्भाग्यपूर्ण बात यह कि जहाँ आतंक जैसे गंभीर मुद्दे पर आपस में मिलकर काम करना चाहिए, वहाँ सियासी पार्टियाँ एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का खेल खेल रही हैं।
हम लोग तो राष्ट्र सुरक्षा को, राष्ट्र को सुरक्षित रखने के लिए सवाल उठा रहे हैं। चाइना घुस रही थी तो हम लोग सवाल नहीं करेंगे। पोरबंदर में आपने कहा कि आतंकवादी है, हमले से हमने विफल किया, बाद में दो दिन बाद कुछ और रिपोर्ट आ रही है। हम लोग का चिंता है कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी सुरक्षा का, राष्ट्रीय सुरक्षा को हल्का ले रहे हैं और एक टीआरपी रेटिंग के मामले में देख रहे हैं, वो उचित नहीं है। और जो पार्टी, जो दो प्रधानमंत्री शहीद हुए हैं आतंकवाद, टेररिस्ट के चलते, तीन तीन लड़ाई लड़ चुके हैं पाकिस्तान से, बांग्लादेश को आज़ाद किए, उस पार्टी को आप क्या पेट्रियोटिज्म सिखाने के चक्कर में रह रहे हैं? हमारा कहना है कि जो पोरबंदर का घटना है उसमें कोस्ट गार्ड का मामला रिपोर्ट अब आ रहा है कि हम लोग जांच कर रहे हैं। आपने दो दिन पहले बोल दिया था कि आतंकवादी थे। तो इस तरह से राष्ट्रीय सुरक्षा को हल्का हल्का लेना, सेंसेशनलाइज करना उचित नहीं है। और इसलिए बीजेपी सरकार और बीजेपी को हम लोग कह रहे हैं कि राष्ट्रीय सुरक्षा गंभीर है। हम देश के सभी जनता के साथ है राष्ट्र को, राष्ट्र को सुरक्षित रखने के लिए, सरकार के साथ है अगर हर कदम में राष्ट्र को सुरक्षित रखने के लिए। लेकिन मिसकम्युनिकेशन और प्रश्न पूछना, हम प्रश्न पूछते रहेंगे क्योंकि हमारे प्रश्न से ये देश और सुरक्षित हो सकता है। पोरबंदर वाले घटना में सरकार साफ आई कि मामला क्या है, क्योंकि अभी कोस्ट गार्ड बोलते हैं कि हमको अब जांच करने की आवश्यकता है, कभी बोलते हैं एक आदमी पैंट पहने हुए थे, हाफ पैंट पहने हुए थे, दो आदमी। और दूसरी सिंपल चीज़ है, 350 किलोमीटर की दूरी पर अगर कोई नाव है तो आप आराम से हेलीकॉप्टर भेज करके कमांडो के माध्यम से उसको कैप्चर कर सकते थे। डेढ़ दिन क्या कर रहे थे?
आज बड़ा दुर्भाग्य का दिन है, बड़ा दुखद दिन है। एक तरफ मोदी जी की अगुवाई में केंद्र सरकार हिंदुस्तान के ऊपर किसी भी अमानवीय ताकत के आक्रमण को रोकने का प्रयास कर रही है। तमाम तरीके के धमकियां दी जा रही है हिंदुस्तान को, चाहे वो आईएसआईएस का हो, चाहे वो तालिबान का हो, मगर इस सरकार ने ठान रखा है कि किसी भी आतंकवादी गतिविधि को इस सरजमीन पर अंजाम नहीं होने देना है। मगर आज कांग्रेस ने हद कर दी है। आज कांग्रेस ने राजनीति में वो जमीन छुआ है जिस जमीन पे कोई आज तक गिरा नहीं था। इतनी गिर गई कांग्रेस कि जो टेरर बोट का मामला था, उस मामले में कांग्रेस ने भारत के सरकार से प्रश्न किया है।
जब 2015 हिंदुस्तान और पूरे विश्व को छू रहा था, जब हम तमाम हिंदुस्तान के लोग एक दूसरे को नववर्ष की बधाइयाँ दे रहे थे, किसके बदौलत दे रहे थे? हमारे वेस्ट कोस्ट पे हमारी जो इंडियन कोस्ट गार्ड हैं, जो हिंदुस्तान के इंटेलिजेंस के ऑफिसर हैं, उन लोगों के मेहनत के कारण एक प्रोबेबल टेररिस्ट अटैक जो शायद हिंदुस्तान के सरजमीन पे हो सकता था, उसे रोका गया, सक्सेसफुली रोका गया। उस पे इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। मगर कांग्रेस ने जिस प्रकार से सवाल उठाया है, वह सवाल आज किसी की मदद कर रहा है तो पाकिस्तान की मदद कर रहा है।
अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा की भारत यात्रा से ठीक पहले सीमा से लेकर समुद्र तक आतंकी भारत में घुसपैठ की कोशिश कर रहे हैं और आतंकियों की इस नीति का संचालन सीमा पार पाकिस्तान से हो रहा है और इस बात के पक्के सबूत भी मिले हैं। लेकिन अमेरिका ने पाकिस्तान को एक ऐसा सर्टिफिकेट दे दिया जो ये बताता है कि नवाज़ शरीफ की सरकार आतंकी संगठनों के खिलाफ कार्रवाई कर रही है। सर्टिफिकेट से पाकिस्तान केरी लुगार बिल के तहत अमेरिका से सहायता पैकेज पाने का पात्र हो गया है और इस बिल में आतंक के खिलाफ कार्रवाई एक महत्वपूर्ण शर्त है, जिसे पूरा करने के बाद ही पाकिस्तान अमेरिका से आर्थिक सहायता पाने के योग्य बन सकता है। सवाल ये कि दोहरे चरित्र के साथ कैसे आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई लड़ी जाएगी, चाहे वो पाकिस्तान हो या अमेरिका। Vipnesh Mathur के साथ bureau report, channel one news.
नए साल के मौके पर बोट में ब्लास्ट होता है और उसके बाद सुरक्षा एजेंसियाँ जो भारत की हैं वो पुख्ता करती हैं यहाँ पर सबूत के साथ कि ये पाकिस्तान की बोट थी, मगर पाकिस्तान मानने को तैयार नहीं है। पाकिस्तान ये कह रहा है कि ये भारत ऐसा सोच रहा है, हमारी बोट नहीं थी। और उसके बाद अब सियासत शुरू हो चुकी है भारत में। चाहे हम कांग्रेस की बात करें, बीजेपी की बात करें, इतने गंभीर मुद्दे को लेकर नेता आपस में बयानबाजियाँ कर रहे हैं। और तीसरा मोड़ यहाँ पर यह आ गया है कि अमेरिका ने पाकिस्तान को मदद देने के लिए एक बार फिर से हामी भर दी है कि पाकिस्तान आतंकवाद का खुलकर मुकाबला करे। आखिर ऐसे में कैसे, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अमेरिका के दौरे पर गए थे, वहाँ पर अमेरिका ने कहा था कि मिलकर आतंकवाद के खिलाफ लड़ी लड़ाई लड़ी जाएगी, मगर ऐसे में पाकिस्तान लगातार सीजफायर का उल्लंघन कर रहा है। ओबामा भारत दौरे पर आने वाले हैं और दूसरी तरफ़ मदद की जा रही है। आखिर दोहरे चरित्र के साथ कैसे आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई लड़ी जाएगी, ऐसे तमाम सवाल बरकरार हैं। इन्हीं पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में खास मेहमान मौजूद हैं। हमारे साथ बीजेपी के नेता अशोक सिंह जी मौजूद हैं, हमारे साथ कांग्रेस के नेता दुष्यंत शर्मा जी मौजूद हैं, हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार सुदेश वर्मा जी मौजूद हैं और हमारे राजनीतिक संपादक मनोज वर्मा जी भी हमारे साथ मौजूद हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस खास चर्चा में।
सबसे पहला सवाल मनोज जी मेरा आपसे है, जिस तरीके से ये पूरा घटनाक्रम हुआ, बोट में ब्लास्ट होता है, उसके बाद भारत की ओर से कहा जाता है ये पाकिस्तान की बोट है, पाकिस्तान मानने को तैयार नहीं है, सीज फायर का उल्लंघन हो रहा है कड़ी चेतावनी के बाद भी, और अब अमेरिका पाकिस्तान की मदद के लिए तैयार है जबकि ओबामा भारत दौरे पर आने वाले हैं। किस तरीके से आप देख रहे हैं इसको?
देखिए, पाकिस्तान तो कभी ये बात मानता ही नहीं है कि हम भारत में आतंकवाद को बढ़ावा दे रहे हैं।
हम्म।
उनकी सरकार कभी मानेगी भी नहीं और कोई सरकार नहीं मानेगी इस बात को। लेकिन दुनिया इस बात को जानती है कि सीमा पार से ही आतंकवाद का असल में संचालन हो रहा है। ये बोट थी, इसमें आतंकवादी थे या तस्कर थे या कौन लोग थे, विस्फोटक था नहीं था, ये जांच का विषय है, सरकार जांच कर रही है।
हम्म।
लेकिन इतना इतना सही है कि ये जो बोट आई थी पाकिस्तान की तरफ से, संदिग्ध हालत में भारत की तरफ आ रही थी।
हम्म।
जो एक रूटीन रास्ता है समुद्री रास्ते से आने का, ये उसका पालन नहीं कर रही थी। ये कुछ तत्व ऐसे हैं जो ये साबित करते हैं कि जो बोट आ रही थी इसका मकसद कम से कम कोई अच्छा नहीं था। वो हो सकता है तस्करी के रूप में हो, इसमें ड्रग्स लाई जा रही हो, वो हो सकता है विस्फोटक सामग्री लाई जा रही हो। तो मेरा मानना यह है कि भारत सरकार ने इस मामले में जो कदम उठाया बिल्कुल सही उठाया, जो हमारे सुरक्षा जवानों ने उठाया।
हम्म।
जहां तक अमेरिका का मदद देने का सवाल पाकिस्तान को है, देखिए अमेरिका के अपने रिश्ते कूटनीतिक हो सकते हैं पाकिस्तान के साथ, और अमेरिका वहां पर आतंकवाद के खिलाफ कार्रवाई भी कर रहा है पाकिस्तान के सहयोग से।
हम्म। हम्म।
रोज ड्रोन ड्रोन हमले होते हैं जिसमें पाकिस्तान के निर्दोष लोग भी मारे जाते हैं, आतंकवादी भी मारे जाते हैं।
जी।
मुझे लगता है अमेरिका जो मदद के नाम पर जो निर्दोष लोग पाकिस्तान में मारे जा रहे हैं उनका मुआवजा पाकिस्तान को दे रहा है।
हम्म।
और पाकिस्तान जो सीज फायर कर रहा है भारत की तरफ, लगातार उल्लंघन कर रहा है, उसका एक ही मकसद है कि अमेरिकी राष्ट्रपति आने से पहले एक बार फिर कश्मीर के मुद्दे को हवा देना।
जी।
और यही साबित करता है कि पाकिस्तान भारत के खिलाफ एक बदनीयती के साथ आतंकवाद को और अपने जवानों के जरिए सीमा पार से सीज फायर के जरिए लगातार अशांति इस क्षेत्र में फैलाने के उस काम में लगा हुआ है।
हम्म। अशोक जी, आपका क्या कुछ कहना है? आपने देखा और ऐसे मुद्दों पर सियासत भी हो रही है जो कि नहीं होनी चाहिए।
देखिए विपनेश जी, पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि आतंकवाद एक देश से जुड़ा हुआ मामला है और इससे मेरा ही देश नहीं, बिल्कुल आसपास के कई देश इससे परेशान हैं और इसका जननी पाकिस्तान है, ये सब जानते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर उसके बावजूद भी अमेरिका उनका मदद करता है तो मैं मानता हूँ कि चूंकि हम लोग पॉलिटिकल पार्टी के कार्यकर्ता हैं, मुझसे ज़्यादा इसके इसके लिए नहीं नहीं, ये ये
मगर अमेरिका ने पहली बार मदद नहीं की, इससे पहले भी की थी, बीच में रोक दी थी, तब पाकिस्तान को प्रॉब्लम भी काफी हो गई थी और एक बार फिर से अब पाकिस्तान के लिए खुशी के सर्टिफिकेट दे दिया है।
देखिए ये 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 अमेरिका का पहला नहीं है। अमेरिका बार बार जब भी कभी ऐसा समय आता है तो अमेरिका उसके साथ खड़ा मिलता है।
हम्म।
लेकिन मैं मानता हूँ कि चूँकि हम लोग को सरकार चलाने की जिम्मेदारी है, बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल भाषाओं का हम लोग आपके चैनल पे इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे जितना विशेषज्ञ बताएंगे।
हम्म।
जैसे मनोज जी ने कहा, मैं इनकी बात से बहुत सहमत हूँ, क्योंकि इसमें पाकिस्तान उसमें पाकिस्तान के साथ साथ अमेरिका का अपना हित है।
हम्म।
लेकिन जहाँ तक मैं अभी बोट और टेरर बोट का मामला है, अब मुझे ये लग रहा है कि आज मुझे बड़े दुख के साथ आपके चैनल पर कहना चैनल पर कहना पड़ रहा है कि जो मेरे कांग्रेस के प्रवक्ता जो बता रहे थे डॉक्टर अजय कुमार जी कि चूँकि ये प्रश्न पूछते रहेंगे, ये राष्ट्र से संबंधित है, राष्ट्र की चिंता का विषय है, तो मुझे बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि ये देश के प्रवक्ता होते तो ज़्यादा अच्छा लगता, जितना मुझे लग रहा है कि पाकिस्तान की तरफ से प्रवक्ता के रूप में बोल रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
मुझे लगा नहीं कि कोई कांग्रेस के प्रवक्ता बोल रहे हैं।
हम्म।
देखिए, प्रश्न करिए आप, करना बहुत जायज़ है, लेकिन आप कटघरे में किसको खड़ा कर रहे हैं? देश के सेना को, देश के राष्ट्र रक्षा मंत्री को, देश की सरकार को?
हम्म। मगर आपके नेता संबित पात्रा ने जो बोला वो ठीक था।
आज आज नहीं नहीं, देखिए, उन्होंने बात कही, भाई ये प्रश्न है, आप हाउस में उठाइए, बात है, आप आने दीजिए, इसको होने दीजिए।
हम्म।
आप उसमें कह रहे कि कमांडो उतार देते, हमारे दो चार कमांडो जाते तो ब्लास्ट हो जाती, हमारे सैनिक उसमें जाते तो ब्लास्ट हो जाती। ऐसा तो अगर उन्होंने कुछ किया है तो निश्चित रूप से कुछ छुपाने के लिए उन लोगों ने अपने आप को बोट को उड़ाया है।
हम्म। तो इसका मतलब ये तो नहीं कि कांग्रेस उनकी मदद कर रही है, इसका अगर आप ये मतलब निकालते हैं जी।
अब उसको आप, उसको आपको क्लीन नहीं नहीं नहीं, ये ये आप क्या मानेंगे? अगर किसी को क्लीन चिट दे रहे हैं आप, और जिसको जिसको हम लोगों को सर्टिफाई करना चाहिए कि नहीं नहीं ये आतंकवादी हो सकते हैं, भाजपा ने ये या किसी सरकार ने या सेना ने ये नहीं कहा ना कि आतंकवादी, ये बोले आतंकवादी हो सकते हैं, जांच चल रही है और उन्होंने खुद ब्लास्ट किया है, उसमें आप ही अपने सैनिकों के लिए प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दे, अपनी सरकार के लिए खड़ा कर दे, उस पर अविश्वास जाहिर करें, ये कौन सी देशभक्ति है आपकी?
हम्म।
इस पर तो सोचना पड़ेगा फिर आपको।
जी सुदेश वर्मा जी, आप किस तरीके से इस पूरे घटनाक्रम को देख रहे हैं?
देखिए, पहले मैं अमेरिका की बात पर आता हूँ, क्योंकि हमारे पास ओबामा जी आ रहे हैं 26 जनवरी को, और ये पहला मौका है ऐसा जब यूएस का प्रेसिडेंट यहाँ आता है और वो पाकिस्तान नहीं जाएगा।
हम्म। हम्म।
नहीं तो हमेशा जो मीटिंग्स होते, विजिट्स होते थे, क्लब होते थे, जिससे कि बैलेंसिंग फैक्टर होता था।
हम्म।
तो मुझे लगता है उसको भी बैलेंस करने की कोशिश की गई है, क्योंकि पाकिस्तान को लगता था कि वो अलग थलग हो गया है आतंकवाद की लड़ाई में और कश्मीर इशू भी रेज नहीं होना है, और भारत एक बहुत बड़ी पहल कर चुका है और आगे निकल चुका है। तो शायद उसको कहीं बैलेंस करने की कोशिश की है, क्योंकि ओबामा के विजिट के पहले ये हो रहा है, इसको इस तरह से देखना पड़ेगा। दूसरा ये है कि पाकिस्तान जो एक वैसल स्टेट बन चुका है अमेरिका का, अमेरिका जो भी चाहे पाकिस्तान में कर सकता है, और पाकिस्तान एक स्टेबल गवर्नमेंट रहे, स्टेबल सोसाइटी रहे, ये पूरे विश्व के लिए अच्छा है, भारत के लिए भी अच्छा है, अमेरिका के लिए भी अच्छा है।
हम्म।
तो जैसा मनोज जी ने बताया, मैं सहमत हूँ, जो इन्होंने बहुत अच्छी बात बोली कि वहाँ अमेरिका मारता है और उसके बाद टेररिज्म से फाइट के एवज में कुछ धन दे देता है, जिससे पाकिस्तान भी कुछ दिन तक शांत रहेगा।
हम्म।
वहाँ के जो एस्टेब्लिशमेंट है, रूलिंग एस्टेब्लिशमेंट, जनता तो एंटी अमेरिका ही है, क्योंकि कोई भी एक्सेप्ट नहीं किया है जो मुस्लिम समुदाय है अमेरिका को।
हम्म।
लेकिन जब बात आती है इसराइल और जेरूसलम की बात करते हैं तो वो डिफरेंट तरीके से देखने लगते हैं। तो ये एक दूसरा मसला हुआ। और ये जो पहला मसला आपने बताया, ये जो आतंकवाद से लड़ाई की जो गुजरात के कोस्ट में हुआ, देखिए कोस्टल सिक्योरिटी एक बहुत सेंसिटिव मामला है, क्योंकि कोस्टल जो अगला आतंकवाद की, की हमले होने हैं वो कोस्टल एरिया से ही होने हैं, क्योंकि हवाई से तो हो नहीं सकते, पूरा आपके पास मिसाइल गाइडेड सिस्टम है, आप लैंड से भी नहीं कर सकते, बॉर्डर आपका सील है, लेकिन ये इतना बड़ा एरिया होता है कि इसको कोई भी कोस्टल गार्ड चाहे आर्मी सील नहीं कर सकती, इसलिए वो हाई स्पीड बोट पर डिपेंड करते हैं, हेलीकॉप्टर्स पर डिपेंड करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये एक तो बहुत अच्छी बात हुई कि अप्रीहेंड किया गया, और आप नहीं बोल सकते कि वो इनोसेंट थे, क्योंकि जब भी, जब आपको मैं बताता हूँ, पंजाब में जब आतंकवादी की बातें होती थी और जब पुलिस रोकती थी आपको, अगर आपने हॉल्ट नहीं किया, आप एक मीटर आगे निकल गए तो पुलिस आप पर गोली बरसा देती थी, क्योंकि उनका कहना था कि 99 आउट ऑफ 100 सिचुएशन में वो आतंकवादी ही होंगे, जब हमने बोला वो नहीं रुकेंगे।
हम्म। हम्म।
तो ये बहुत सेंसिटिव मामला है, इंडिया पाकिस्तान का रिश्ता ऐसा दोस्ताना नहीं है कि वो अपने मछुआरे को भेज रहे थे या कुछ और था।
हम्म।
और पाकिस्तान का बोलना है कि उसका नहीं मालूम है, पाकिस्तान को बेनिफिट ऑफ द डाउट दिया जा सकता है, क्योंकि पाकिस्तान आतंकवाद या आतंक आतंकी संगठन है, उनको कितना कंट्रोल करता है ये बोलना बहुत मुश्किल है। हालांकि आईएसआई का हाथ रहा है, इस्टेब्लिश रहा है, तो नवाज शरीफ अगर कुछ बोल रहे हैं तो उन्हें बेनिफिट ऑफ द डाउट देना चाहिए, क्योंकि इसी तरह से आप आतंकवाद पर कंट्रोल कर सकते हैं।
हम्म।
तो भारत के पास अगर प्रूफ है तो भारत को प्रूफ लाना चाहिए पाकिस्तान के सामने और वर्ल्ड के सामने।
ठीक है। दुष्यंत शर्मा जी, आपका क्या कुछ कहना है? आपने अशोक जी को भी सुना।
देखिए, इसमें दो बातें हैं। एक तो ये ये बात तो तयशुदा है कि पाकिस्तान आतंकवाद का एपी सेंटर है ही है, आतंक आतंकवाद वहीं पैदा होता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन इसमें जो मिनिस्टर साहब बोल रहे हैं, जो पर्रिकर साहब बोल रहे थे, एक तो वो, उन्होंने भी इन्वेस्टिगेशन की बात कही, और जो इनके प्रवक्ता बोल रहे थे संबित पात्रा, उन्होंने भी कहा इन्वेस्टिगेशन चल रहा है।
हम्म। हम्म।
और इसमें एक लाइन हमारे मनोज साहब ने कही कि वो कोई भी थे, चाहे वो आतंकवादी थे, चाहे वो कुछ भी थे, और जिस बात पे एतराज़ आप लोग जो हमें खिताब दिए, हमारे अशोक जी ने भी दिए और दूसरे संबित पात्रा भी बोल रहे थे कि बड़े शर्म की बात है जो हमने, हमारी पार्टी ने सब चीज़ पे क्वेश्चन मार्क किया, हमारी आर्मी पे भी हमने क्वेश्चन मार्क किया।
हम्म।
मैं नहीं समझता कि बिना देश को बताए या बिना, जब आप खुद ही कह रहे हैं इन्वेस्टिगेशन चल रहा है तो आपको वो ध्वस्त नहीं करना चाहिए था, या फिर आपको क्लियर बता देना चाहिए था, आप साफ बोल दीजिए।
हम्म। मगर इस बीच उन्होंने यह भी साफ कर दिया, उन्होंने कहा कि तस्कर तो नहीं थे, अगर तस्कर होते तो पीछा करने पर या आवाज देने पर आत्मसमर्पण कर देते।
एक नहीं, आप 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 एक काम करें ना, देश को बता दें साफ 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 कह दें, फिर तो लोग अपने शब्द भी वापस
हम्म।
विपनेश जी, पहले विपनेश जी, मैं मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मैं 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 एक मैं एक बात रख दूँ।
ले लेंगे, माफी मांग लेंगे। अशोक जी जरा प्लीज एक एक मिनट, एक, एक छोटी सी बात, छोटी सी बात मैं आपसे ये कह रहा हूं, इसका मतलब एक और है, ये पार्टी देखिए जो जि, जिसके अशोक जी सुनो जरा, जिसके जो बहुत ज्यादा चांसेस हैं वो है, ठीक है ओबामा जी आ रहे हैं देश में, कोई मतलब ये हमारा उसका गणतंत्र दिवस का मामला है, उसमें वो गेस्ट हैं, चीफ गेस्ट हैं, और उनकी सुरक्षा का भी मामला है।
विपनेश जी, ये गलत सेना ने नहीं किया है, वो आतंकवादियों ने किया है, और वो पूछते क्या हम लोगों से?
लेकिन आप एक बार अगर ये बात वाजिब है कि भाई आप देश में सुरक्षा से जुड़े मामले को लेके और देश के लोगों को भी ना बताएँ कि आपने किस लिए उनको ध्वस्त किया, किस लिए उड़ाया, आप उसका श्रेय भी ले रहे हैं और दूसरे को ब्लेम भी कर रहे हैं।
जी।
तो या तो ब्लेम मत करिए, उस विषय को उठाइए ही मत, और या फिर दूसरों की बात भी सुनिए।
हम्म।
और डेमोक्रेसी में क्या बात कहने का हक नहीं है? और इसमें कौन सा देशद्रोही हो गए? मान लो कांग्रेस पार्टी इसमें कैसी देशद्रोही
मगर क्या इस तरीके से, जबकि आपको पता है कि ये वही रास्ता था 26 ग्यारह हमले को जो अंजाम दिया गया, ये वही रास्ता था, और आपको ये भी मालूम है कि आतंकवादी संगठनों की ओर से चेतावनी मिल रही है बाय ईमेल, बाय लेटर, जिस तरीके से फोन कॉल्स के जरिए, तो क्या ऐसे में ये जो प्रतिक्रिया दी गई है आप लोगों की तरफ से, क्या ये जरूरी थी?
नहीं, वो ठीक है, छब्बीस गया, छब्बीस छब्बीस, मेरा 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 ऑब्जेक्शन, मेरा मेरा अपना भी ऑब्जेक्शन और कांग्रेस पार्टी का भी ऑब्जेक्शन जो प्रवक्ता बोल रहे हैं, मेरे विचार से मुझे मेरा अपना भी मत यही है कि अगर आप इन्वेस्टिगेशन की बात कर रहे हैं तो आपको उनको खत्म नहीं करना चाहिए था, आपको उनको बचाना चाहिए था, उनसे पूछना चाहिए था, और या आप अभी बता दीजिए कि भाई हमने इसलिए किया, आप खुद ही इन्वेस्टिगेशन कह रहे हैं, या फिर इन्वेस्टिगेशन वर्ड को हटा दीजिए, फिर क्या जाँच चली, आप तो आपने ध्वस्ती कर दिया, अब क्या जरूरत है?
हम्म। हम्म। मगर दुष्यंत जी, आपको तो ऐसे में तारीफ करनी चाहिए कि अगर कुछ हुआ उधर से हलचल, क्योंकि उस पे उसको ट्रेस किया जा रहा था, निगरानी रखी जा रही थी उस बोट पर, और अगर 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 26 जनवरी के मौके पर जी
आप सरकार में हैं, नहीं मुझे तो लगता है कि सरकार उस पार्ट में फेलियर हुई है, वो जाँच करने में फेलियर हुई है और उन्होंने अपने बचाव के लिए इस तरह की हरकत की है जिससे कि लोगों का माइंड डाइवर्ट हो, लोग उस बात को सोचे ना, क्योंकि विकास ये विकास चिल्ला रहे हैं कुछ कर, हाँ इसमें ये कोई गम, क्या गंभीर हमेशा से होता रहा है, हमेशा से सी में लोग आते रहे, लेकिन कभी इस तरह का प्रचार नहीं हो, हर बात का प्रचार ही करना है।
यही विडंबना है हमारे देश की, इसने गंभीर मुद्दों पर सियासी पार्टियाँ सियासत करती हैं। जी
तो इनको चाहिए अपनी स्थिति को क्लियर करें, ऐसा ना करें।
चलिए ठीक है, ठीक है अशोक जी आपके जी
एक और जो आप आतंकवाद की बात पाकिस्तान से कर रहे थे, इसमें कोई डाउट नहीं है, पाकिस्तान जो ने सीज फायर का अनेकों बार, सैकड़ों बार उल्लंघन किया है, वो उसी काम को कर रहा है।
हम्म। हम्म।
उसका एक ही कारण है जो मनोज जी ने कहा कि वो जो जो क्वेश्चन है भारत उसका जम्मू कश्मीर वाला, उस क्वेश्चन को क्वेश्चन को जब वो रखना चाहता है, उसको उठा के रखना चाहता है।
हम्म। ठीक है मनोज जी से सवाल करेंगे, उससे पहले अशोक जी आप कुछ कहने की कोशिश कर रहे हैं।
देखिए विमलेश जी, मैं एक बात तो ज़रूर कहूँगा कि जिन लोगों ने कांग्रेस को वोट किया होगा और शायद उनको मलाल होगा कि कांग्रेस नहीं सरकार में आ पाई, आज शायद वो चैनल देख रहे होंगे और मेरे मित्र की बात सुन रहे होंगे तो ये ज़रूर कह रहे होंगे कि कांग्रेस के देश की जनता ने ठीक जवाब दिया।
हम्म।
ये ऐसा आपका
हम्म।
नहीं नहीं, मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, नहीं नहीं, मैं अब आप सुन लीजिए, आपने मुझे चुप किया, आपने मुझे चुप किया, नहीं नहीं, आपने मुझे चुप किया था तो अब आप चुप रहिए।
मत है ना, जनता के मत आप कैसे कह देंगे? मैं अशोक जी, मैं तो इसलिए बोल रहा हूं, मैंने आपसे ही सीखा कि बीच में बोल जाए। हाँ मैं आपको भी कह रहा हूं, आप मुझे चुप करिए, लेकिन ऐसा जनता का मत आप कैसे कह देंगे?
आप सोचिए कि वो टेररिस्ट अपना बोट, नहीं नहीं, टेररिस्टों ने अपना बोट उड़ाया, उन्होंने अपने आप वो किया, और ये कांग्रेस के मित्र, कांग्रेस के प्रवक्ता ये कह रहे हैं कि कोस्ट गार्डों ने उड़ाया।
ये आपका मत है। देखिए, इस पार्टी का मकसद है देश में इस तरह की भावना फैलाना कि कुछ कर तो पा नहीं रहे हैं, तो इस तरह का ही कुछ प्रचार करिए कि देश में गलत मैसेज है।
देखिए डिफरेंट कितना कि, कितनी बातों का अंतर है।
नहीं, अगर ऐसे में आप ऐसी प्रतिक्रिया दे रहे हैं तो इस पर मैं मनोज जी की राय जरूर जानना चाहूँगी। मनोज जी, आप कितने सहमत हैं दुष्यंत जी से जिस तरीके की बात वो कह रहे हैं कि क्रेडिट लेने की कोशिश की गई है इस तरीके से?
देखिए, पहली बात तो यह है कि आतंकवाद के मुद्दे पर राजनीति नहीं होनी चाहिए, ये हमारे हर बार कही जाती है बात।
हम्म।
मुंबई का हमला हो या करगिल हो, हमेशा सभी दल ये बात कहते हैं कि आतंकवाद पर राजनीति नहीं होनी चाहिए।
हम्म।
लेकिन मैं किसी एक पार्टी का दोष नहीं दूँगा। इस मुद्दे पे हर पार्टी अपनी सुविधा के अनुसार राजनीति करती रही है।
और ये दुर्भाग्य हमारे देश का, हम लोग संसद में संकल्प लेते हैं कि एकजुट होकर देश आतंकवाद के खिलाफ लड़ेगा, लेकिन जब संसद के बाहर होते हैं, जब राजनीति शुरू होती है, तो हर दल एक दूसरे पे ये आरोप लगाने लगता है। लेकिन मुझे लगता है इस मामले में मैं एक अपने सो कॉल्ड मीडिया के एक वर्ग को भी बहुत बड़ा जिम्मेदार मानता हूं कि जिस प्रकार से ये खबरें उठाई गई, क्या इसमें सवाल दूसरे हो सकते हैं, freedom of speech, freedom of press हो सकता है, लेकिन क्या हर राष्ट्रीय इशू पे इस तरह की चीजें आएंगी?
हम्म।
क्या जो लोग इस सवाल को उठा रहे हैं वो लोग वहां मौजूद थे? क्या उन्होंने देखा था ये आतंकवादी नहीं थे? क्या वो लोग वहां पर थे कि ये कहां से आ रहे थे? हर चीज पे राजनीति करना शायद देश के हित में नहीं होता है, कुछ बातों को अवॉइड भी करना चाहिए। हाँ, एक बात से मैं सहमत हूं कि आतंकवाद के मुद्दे पर कार्रवाई आप करते हैं तो उसके श्रेय लेने की होड़ भी नहीं होनी चाहिए, बचना चाहिए।
हम्म।
आतंकवाद बहुत संवेदनशील मुद्दा है और देश ने अपने दो-दो प्रधानमंत्री इस पर कुर्बान किए हैं, हजारों सैकड़ों लोग मारे गए हैं, और इस पर राजनीति नहीं हो उतना ही अच्छा इस देश के लिए होगा।
हम्म। हर बार हम यही कहते हैं कि ऐसे गंभीर मुद्दों पर, आतंकवाद जैसे गंभीर मुद्दे पर जो नासूर बनता जा रहा है, इस पर राजनीति नहीं होनी चाहिए, मगर नेता अपनी आदत से बाज नहीं आ रहे हैं। हम सवाल करेंगे सुदेश जी से, मगर एक छोटे से ब्रेक के बाद। अब इस पूरे घटनाक्रम ने सियासी मोड़ ले लिया है। इस मसले पर कांग्रेस प्रवक्ता अजय कुमार से बात की हमारी संवाददाता प्रीत किरण सिंह ने।
मेरे साथ कांग्रेस लीडर अजय कुमार उनसे बातचीत करते हैं। सर, बीजेपी की तरफ से ये कहा जा रहा है जिस तरीके के आप सवाल पूछते हैं उस तरह कहीं ना कहीं अमेर ये जो है पाकिस्तान उसको स्पेस मिलता है, ऑक्सीजन मिलता है, राष्ट्रीय सुरक्षा से रिलेटेड सवाल जो है आपके।
मैडम सिंपल चीज़ है, हम लोग तो राष्ट्रीय सुरक्षा को, राष्ट्रों को सुरक्षित रखने के लिए सवाल उठा रहे हैं। चाइना घुस रही थी तो हम लोग सवाल नहीं करेंगे। पोरबंदर में आपने कहा कि आतंकवादी है, हमले से हमने विफल किया, बाद में दो दिन बाद कुछ और रिपोर्ट आ रही है। हम लोग का चिंता है कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी सुरक्षा का, राष्ट्रीय सुरक्षा को हल्का ले रहे हैं और एक टीआरपी रेटिंग के मामले में देख रहे हैं, वो उचित नहीं है। और जो पार्टी, जो दो प्रधानमंत्री शहीद हुए हैं आतंकवाद टेररिस्ट के चलते, तीन तीन लड़ाई लड़ चुके हैं पाकिस्तान से, बांग्लादेश को आज़ाद किए, उस पार्टी को आप क्या पेट्रियोटिज्म सिखाने के चक्कर में रह रहे हैं? हमारा कहना है कि जो पोरबंदर का घटना है, उसमें कोस्ट गार्ड का मामला रिपोर्ट अब आ रहा है कि हम लोग जाँच कर रहे हैं। आपने दो दिन पहले बोल दिया था कि आतंकवादी थे। तो इस तरह से राष्ट्रीय सुरक्षा को हल्का हल्का लेना, सेंसेशनलाइज करना उचित नहीं है और इसलिए बीजेपी सरकार और बीजेपी को हम लोग कह रहे हैं कि राष्ट्रीय सुरक्षा गंभीर है। हम देश के सभी जनता के साथ है राष्ट्र को राष्ट्र को सुरक्षित रखने के लिए, सरकार के साथ है अगर हर कदम में राष्ट्र को सुरक्षित रखने के लिए। लेकिन मिसकम्युनिकेशन और प्रश्न पूछना, हम प्रश्न पूछते रहेंगे क्योंकि हमारे प्रश्न से ये देश और सुरक्षित हो सकता है। पोरबंदर वाले घटना में सरकार साफ आई कि मामला क्या है, क्योंकि अभी कोस्ट गार्ड बोलते हैं कि हमको अब जाँच करने की आवश्यकता है, कभी बोलते हैं एक आदमी पैंट पहने हुए थे, हाफ पैंट पहने हुए थे, दो आदमी, और दूसरी सिंपल चीज़ है, 350 किलोमीटर की दूरी पर अगर कोई नाव है तो आप आराम से हेलीकॉप्टर भेज करके कमांडो के माध्यम से उसको कैप्चर कर सकते थे। डेढ़ दिन क्या कर रहे थे?
बीजेपी की तरफ से कहा जा रहा है क्योंकि भारत सुरक्षित है और सफल रहा भारत में जो है इस तरीके से उनको भारत में ना घुसने देने में सेना सफल रही, तो कहीं ना कहीं देश जो है न्यू ईयर मना पाया। ऐसे में कांग्रेस को ये सवाल नहीं उठाना चाहिए।
नहीं नहीं नहीं, देखिए एक चीज़ वही है ना, अगर ये बात है तो फिर मामला वो कौन था, अभी क्यों सरकार बोल रही है कि कोस्ट गार्ड को नहीं मालूम है कि वो कौन लोग थे? तो यही सबसे बड़ी चिंता तो इस बात की चर्चा है ना कि अब जो रिपोर्ट आ रहे हैं उल्टा रिपोर्ट आ रहे हैं, और ये बीजेपी को सवाल पूछने से एलर्जी है। विपक्ष का काम है कि हम लोग को कहने कि सवाल पूछेंगे ताकि हम लोग समर्पित है देश को सुरक्षित रखने के लिए। चाइना घुस गया था प्रधानमंत्री जी के, उनके प्रधानमंत्री राष्ट्रपति के, चाइनीज राष्ट्रपति के विजिट में, तो हम लोग घुस, अगर हम लोग सब लोग सवाल नहीं पूछते तो देश सुरक्षित रहता। एक दूसरा नाम गायब हो गया, बोलते कि कहीं चले गया, उसके बारे में हम सवाल कर रहे तो बोलते कि आप देश के, तो ये हम गलत, हम लोग पाकिस्तान के खिलाफ हैं, लेकिन चिंता है कि सीज फायर सबसे ज्यादा असुरक्षित है हमारी सीमा। ये घटना के बारे में प्रश्न चिन्ह उठ रहे हैं, उसको साफ जवाब दीजिए। अगर ये सचमुच में आतंकी है, आतंकवादी थे, तो हम लोग सरकार को जो है, सरकार को तारीफ करेंगे, सरकार को प्रेस प्रशंसा, प्रशंसा करेंगे इस मामले में, अगर सच्चाई सामने ले आए।
तो साफ तौर पे जिस तरीके से बीजेपी ने कांग्रेस पे सवाल उठाए हैं कि उनका जो है इस पे प्रश्न करना बनता नहीं था, जिस तरीके से कोस्ट गार्ड के मामले में वो कहीं ना कहीं कांग्रेस इसे गंभीरता से ले रही है और राष्ट्रीय सुरक्षा का मामला है, इसलिए और ज़्यादा गंभीर जो है सवाल उठाए जा रहे हैं। कैमरा पर्सन प्रदीप मावर के साथ Preet Kiran Singh, channel one news, Delhi.
सुरक्षा एजेंसियाँ, सेना, भारत सरकार जरा सी भी रिस्क लेने के मूड में नहीं है, जरा सा भी रिस्क नहीं लिया जा रहा है। वाकई में जिस तरीके से न्यूयॉर्क के मौके पर बोट का पीछा किया गया, उसकी लोकेशन ट्रेस की गई और उसके बाद ब्लास्ट हुआ और अब जाँच की भी बात की जा रही है। कांग्रेस के नेता कुछ और कह रहे हैं, बीजेपी का कुछ और कहना है। इस पर राय जानने की कोशिश करेंगे सुदेश वर्मा जी से।
देखिए, मुझे लगता है कि दोनों ही पक्ष कहीं ना कहीं भारी गलती कर चुके हैं। जैसे कांग्रेस के प्रवक्ता का कहना था वो सही था कि मिक्स सिग्नल्स गए हैं सरकार की तरफ से। अगर खुद ब्लो किया बोट, जो शुरू में आया हम लोगों को सुनने में कि चेज़ किया गया, खुद ब्लो कर दिया, तो आतंकवादी होंगे, ऐसा माना जाना चाहिए। उसके बाद फिर मिक्स जब स्टेटमेंट आते हैं कि वो सही बोल रहे हैं, इसके कारण एक कंफ्यूजन पैदा होता है। तो सरकार के जो लोग हैं ना, देखिए बीजेपी अब अपोजिशन में नहीं है, बीजेपी रूलिंग पार्टी है और ये बीजेपी की प्रवक्ता को और बीजेपी के नेताओं को समझना चाहिए कि उनका स्टेटमेंट बहुत मायने रखता है, बहुत जिम्मेदारी के साथ स्टेटमेंट देना चाहिए और स्टेटमेंट कंट्राडिक्शंस नहीं होना चाहिए, क्योंकि गवर्नमेंट ने एक बार स्टैंड ले लिया तो उस स्टैंड को कायम रखना जरूरी है।
ठीक है सुदेश जी, यहाँ पर एक सवाल मैं उठाऊँगी कि नए साल का मौका था, 26 जनवरी समीप है, नजदीक है और ओबामा भारत यात्रा पर आ रहे हैं और ऐसे में आतंकवादियों की ओर से लगातार धमकियाँ दी जा रही हैं, तो क्या ऐसे में रिस्क ले सकती थी सेना?
बिल्कुल नहीं, सेना ने सही किया। आप, मैं नहीं बोल रहा हूँ, मैं कांग्रेस की बात कर रहा हूँ कि ऐसे समय में पूरे राष्ट्र को एक होके खड़ा होना चाहिए। देखिए अमेरिका में कुछ होता है, सारे लोग, क्योंकि जरूरी नहीं है कि अपोजिशन में आप हैं तुरंत स्टेटमेंट दे दीजिए, आपको स्कोर नहीं करना है क्योंकि ये बहुत सेंसिटिव इशू है और आप सरकार में रह चुके हैं, आपको पता है कि इसके क्या मायने होते हैं, आपको पता है कि न्यूज़ रिपोर्ट, एक रिपोर्ट गलत हो सकता है, पहले भी हुआ है। चूंकि आप सरकार में रह चुके हैं, जिम्मे-, जिम्मेदारी के साथ आपने आतंकवादी के खिलाफ लड़ाई लड़ी है, कांग्रेस को श्रेय मिलता है इसका, लेकिन इस तरह के जो जिन-, गैर जिम्मेदाराना स्टेटमेंट है ये पाकिस्तान के हाथ को मजबूत करेंगे, इस बात को समझने की जरूरत है।
और बीजेपी की ओर से सीधा ये कह देना कि कांग्रेस सपोर्ट कर रही है पाकिस्तान का, ये कितना सही है?
नहीं, को-, ऐसा, ऐसा ये सही नहीं है, ये मतलब मुझे लगता है कि उन्माद में ये बोला गया, मतलब बहुत जिम्मेदाराना स्टेटमेंट ये नहीं था।
हम्म।
लेकिन आपने जो बात बोली सबसे सेंसिटिव बात वो है कि देखिए कोशिश हो रहा है सीज फायर का, उल्लंघन होता रहा है, फायरिंग होता रहा है। क्यों फायरिंग होता रहा है? कभी ये सोचा गया वो आतंकवादियों को अंदर घुसाना चाहते हैं, यहाँ सक्सेसफुल नहीं होंगे, वहां बोट से कोशिश हो रही होगी, अगर हमारे कोस्ट गार्ड सोए होते, बिल्कुल, और अगर कोस्ट गार्ड हमारे सोए होते तो हो सकता है कि बहुत से बोट लेके आतंकवादी घुस चुके होते।
और ये वही रास्ता छब्बीस ग्यारह का जो हमले को अंजाम दिया गया था। हम्म। हम्म।
इसको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, पहले हो चुका है, बहुत सेंसिटिव मामला है, इसलिए इसमें विराम लगना चाहिए और हमें आधिकारिक तौर पर सरकार को अब बताना चाहिए, क्योंकि एक इशू कंट्रोवर्शियल हो गया है।
हम्म। क्या आप एक वजह यह भी मान रहे हैं कि ऐसे गंभीर मुद्दे, मुद्दों पर, संवेदनशील मुद्दों पर जो राजनीति होती है, कहीं ना कहीं इससे फायदा आतंकी उठाते हैं?
बिल्कुल, देखिए कोस्ट गार्ड ने अपना एक्शन लिया जो उन्हें लेना चाहिए था। अगर आप गार्ड रखते हैं, कोई अटैक होता है तो गार्ड जो एक्शन लेता है वो गार्ड लेता है, तो गार्ड क्या एक्शन लिया उस पर आप पॉलिटिक्स क्यों करेंगे? वो तो उसी के लिए बना है कि एक्शन लेगा, तो उसने सही जो एक्शन समझा वो लिया, उस पर अगर आप क्वेश्चन करेंगे तो फिर तो आप पूरे जो ढांचे हैं हमारे सिक्योरिटी के उसको ही क्वेश्चन लगा रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म। फिर तो काम कर ही नहीं पाएंगे वो लोग इस तरीके से।
और खास करके कांग्रेस जो रूलिंग पार्टी रह चुकी है उसे पता है देश के बारे में, कांग्रेस को नहीं करना चाहिए ऐसा।
हम्म। क्या कहेंगे यहाँ पर दुष्यंत जी आप?
नहीं, जो प्रश्न जो
आपको बारीकियां पता है, बावजूद इसके बाद भी आप सवाल खड़े कर रहे हैं, प्रश्न उठा रहे हैं।
देखिए, मैंने पूरा आपके चैनल के माध्यम से ही जो हमारे प्रवक्ता थे उनका मैंने बयान सुना था और आप सभी लोगों ने सुना वहाँ, उन्होंने कोई क्वेश्चन मार्क तो किया नहीं किसी बात पे।
हम्म।
क्या उनकी देशभक्ति पे क्वेश्चन मार्क है? क्या जो सरक-, वर्तमान सरकार है,
नहीं, आपने टीआरपी रेटिंग का यहाँ पर बात कही, क्या टीआरपी रेटिंग आपको इस गंभीर मुद्दे में नजर आ रही है?
देखिए सर, मैं, मैं अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं पहले आपके प्रश्न का आंसर दूं।
जी, प्रश्न मैंने आपसे ही पूछा है।
आप टीआरपी को छोड़िए, आप टीआरपी की बात ना करिए, टीआरपी तो उनके नहीं, टीआरपी वो, वो वही ठीक, फिर वही ठीक है, क्योंकि जब ब-, बड़ा प्रश्न है उसका आंसर तो आप लेंगे नहीं।
जी, आपके नेता कह रहे हैं ये, आपने सुना अभी अजय जी को। हम्म।
और ये टीआरपी तो बीजेपी बढ़ाती है। एक्चुअल जो इसमें मेन मकसद है, मकसद यही है कि जो विषय है, विषय से भटकाव, आप उस विषय पे आने ही मत दो जनता को जो ये कह के आए हैं। मेन मुद्दा मुद्दा ये है, मैं बता रहा हूँ आपको, मेन मुद्दा ये है कि क्या देश के लोगों को ये जानने का हक नहीं है कि भाई ये किस लिए किया है आपने?
नहीं,
आज ही क्लियर कर दीजिए आतंकवादी है।
मेरे मेरे एक प्रश्न का जवाब दीजिए आप।
इन्वेस्टिगेशन, एक मिनट, इन्वेस्टिगेशन की बात कर रहे हैं। पर्रिकर साहब और जो प्रवक्ता हैं इनके बीजेपी के, उन दोनों के बयान अलग अलग हैं।
मैंने एक सवाल स्टार्टिंग में पूछा जी सुदेश जी से कहा रिस्क नहीं लिया जा सकता था, क्या रिस्क लिया जा
तो आप एक काम करिए, पहले क्लियर कर दीजिए। इन लोगों ने, इन
नहीं, मैं
सकता था?
लोगों ने बिल्कुल ठीक बोला
मैं एक प्रश्न पूछना
जी
है,
चाहता हूँ।
सुदेश जी आपको
मनोज जी ने ठीक
विपनेश जी,
कुछ जी
बोला, सुदेश जी ने बिल्कुल ठीक बोला, उधर वो भी ठीक बोल रहे हैं।
मैं मैं कांग्रेस कांग्रेस के प्रवक्ता मित्र हैं, इनसे एक प्रश्न पूछना चाहूँगा कि आपने जो भी स्टेटमेंट दिया आपने ठीक सोच के दिया होगा, ऐसा आप भी देशभक्त हैं, ऐसा कुछ क्वेश्चन मार्क नहीं, देशभक्ति का सर्टिफिकेट किसी को नहीं बांटना चाहिए। लेकिन आप ये बताइए कि आपके स्टेटमेंट का रिजल्ट क्या हुआ? क्या पाकिस्तान में ये नहीं बोला जाएगा कि देखिए उनके खुद डिसीजन को क्वेश्चन किया जा रहा है? क्या आप कहीं ना कहीं पाकिस्तान के हाथ को मजबूत नहीं कर रहे और
बिल्कुल।
नहीं, मैं आपसे, मैं, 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 मेरा एक, मेरा एक प्रश्न है यहाँ, मेरा प्रश्न, क्या देश को जानने का ये हक नहीं है कि वो जिनको मारा वो कौन थे?
हमारे आतंकवादी के खिलाफ जो लड़ाई है उसको कमजोर नहीं कर रहे? सिर्फ ये क्वेश्चन है।
बस खाली इतना सा मामला है। तो आप ही बता दीजिए। उसके बाद तो उन्होंने साफ ही कहा है, उन्होंने प्रवक्ता ने आंसर दे दिया है आपको। उन्होंने कहा है कि आप बोल दीजिए कि वो, वो आतंकवादी थे, तो अगर वो आतंकवादी थे तो हम आपके साथ ही हैं, और आतंकवाद को हमने ज्यादा झेला है, वो भी उन्होंने कहा।
चलिए अशोक जी, हम चाहेंगे कि आप इसका जवाब दें। अशोक जी हम चाहेंगे आप, क्योंकि एक बात तो पूरी तरह से साफ है कि जो नेता है, सियासी पार्टियाँ, मुद्दा चाहे कोई भी हो, धर्म के नाम पर, आतंकवाद के नाम पर अपनी सियासी रोटियाँ सेकी जा रही है, मगर यहाँ पर जिस तरीके के हालात बने हुए हैं उसमें
हमारे दो दो प्राइम मिनिस्टर चले गए देश के, और आतंकवाद से हमने लड़ाई लड़ी। विपनेश जी, हमारा श्रेय लेने का कोई अर्थ नहीं है। वो इन्होंने जो किया है उसको देश को बता दें, खाली खाली देश को
पहले हमारे कांग्रेस के
शायद रिस्क
बता दें कि भाई ये
नेता तो चुप हो जाओ
नहीं लिया जा सकता था।
इन्होंने क्या किया है, ये लोग कौन थे।
ठीक है अशोक जी,
ये सबने किया है, सभी ने प्रश्न किया, मनोज जी ने भी किया है, इन्होंने भी कहा है, वो भी कह रहे थे, हम भी यही बात कह रहे हैं कि आप जरा बता दीजिए कि कौन थे।
जी
भाई साहब हो गया?
जी ठीक है, बोलिए।
दुष्यंत जी बोले। देखिए अभी अभी जो सुदेश जी ने कही उसमें कई चीज़ें बड़ी अच्छी बात कही उन्होंने, और आप समझ सकते हैं उसको। आज पाकिस्तान की तरफ से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा सीज फायर उल्लंघन हो रहा है। उसका मकसद यही है कि वो टेररिस्ट को घुसाना चाहते हैं और सेना शक्ति के साथ उनको रोक रही है और वो अपने काम में सफल नहीं हो रहे हैं।
हम्म
तब उन्होंने दूसरा मार्ग अपनाया, समुद्री रास्ता। समुद्री रास्ता में उनको सफलता नहीं मिली और असफल हो गए। फिर वो और जगहों से भी अभी प्लेन हाईजैक की बात चल रही है, आईबी रिपोर्ट है कि भाई वो टेररिस्ट जो है प्लेन हाईजैक कर सकते हैं। फिर बांग्लादेश के रास्ते से घुसने का प्रयास कर रहे हैं, भूटान के रास्ते से घुसने का प्रयास कर रहे हैं, नेपाल के रास्ते से घुसने का प्रयास कर रहे हैं। सेना चारों तरफ उनको रोकने में लगी है। और ऐसी स्थिति में मैं ये नहीं कहता कि भाई ये देशभक्त नहीं है, मैं ही देशभक्त हूँ या ये इन्होंने सपोर्ट किया, लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि देश की जनता पूछती है उसके कार्य प्रणाली पे। देश की जनता पे प्रश्न चिन्ह हमारा जब उठता है जब हम उस काम को सीधे ना करें। देश की जनता का मतलब ये नहीं है कि हमारी सेना ने कार्रवाई की और दो चार उग्रवाद उग्रवाद को मार दिया, बोड़ो को मार दिया, नक्सल को मार दिया, आतंकवादी को मार दिया, तो उस पर विपक्ष के नेता खड़े हो जाए, आपने क्यों मारा, सर्टिफिकेट दीजिए कि आतंकवादी थे कि नहीं थे। ये ये देश की जनता नहीं पूछती। देश की जनता की जिम्मेदारी हमारी जब बनती है कि वो अंदर घुसेंगे, अटैक करेंगे। अभी देखिए बंगलोर में हुआ, बम ब्लास्ट हुआ, उसको सरकार ने गंभीरता से लिया।
हम्म हम्म
कहीं ना कहीं वो ऐसा लगा कि वो ट्राई बम है, हो सकता है आज उन्होंने छोटा बम छोड़ा, कल बड़ा छोड़ेंगे। हमारे लिए गंभीर समस्या है, सरकार में जवाबदेही है। अगर अगर, अगर वो अगर वो अंदर आ जाते, आप सोच लीजिए छब्बीस ग्यारह में हुआ, बाद की कार्रवाई हुई, हमने उसके उसके मुलजिम का मुकदमा चला, फांसी भी हुआ, लेकिन जो लोग मारे गए वो तो वापस नहीं आ सकते ना।
ये बात तो बिल्कुल सच है कि ऐसे मामलों में रिस्क नहीं लिया जा सकता। आ रहे हैं दुष्यंत जी आपके पास। हम्म।
जो घटना हमारे संसद पर अटैक हुआ, और ऐसा भी स्थिति है कि कंधार जैसे विमान अपहरण कांड हुआ इस देश को।
हम्म।
अब इन गलतियों से अगर हम नहीं सीखेंगे, सेना अगर उनसे मजबूती से नहीं लड़ेगी, सरकार की इच्छा शक्ति मजबूत नहीं होगी, रक्षा मंत्री सक्रिय नहीं होंगे, होम मिनिस्टर सक्रिय नहीं होंगे, देश की सारी व्यवस्थाएँ सक्रिय नहीं होगी, हम मजबूती के साथ नहीं लड़ेंगे, फिर घटना होगी, तब क्या जवाब देंगे हम जनता को?
हम्म। हम्म।
आज अगर आप इसलिए खड़े हो जा रहे हैं कि भाई जब आपको कोस्ट गार्डों ने कह दिया है कि उन्होंने खुद बम ब्लास्ट किया, अभी रक्षा मंत्री जी ने कहा,
मगर आपने चेतावनी दी, भारत सरकार की चेतावनी के बाद भी पाकिस्तान मानने को तैयार नहीं है। जितने कड़े तेवर पाकिस्तान दिखा रहा है वो तस्वीर आपके सामने है। इधर अमेरिका की ओर से आप देख लीजिए कि पाकिस्तान को सपोर्ट किया जा रहा है और ओबामा खुद भारत यात्रा पर आने वाले हैं।
पाकिस्तान को पता ही नहीं होगा, नवाज़ शरीफ को पता ही नहीं होता है ऐसा क्या कर रहा है।
विपनेश जी मैं आपको बता दूँ, मैं बता दूँ कि इस सरकार का जो तेवर है
कारगिल हो गया तो नवाज़ शरीफ को पता ही नहीं था।
नहीं, मेरा सवाल पूरा नहीं हुआ।
वही जेवर है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब वहाँ गए थे तब अमेरिका ने सपोर्ट की बात की कि चलिए मिलके मुकाबला करेंगे और लड़ाई लड़ी जाएगी आतंकवाद के खिलाफ। एक तरफ यहाँ पर आप अमेरिका के साथ रिश्ते अच्छे करने की बात कर रहे हैं, कोशिशें जारी हैं, और दूसरी तरफ ऐसे दोहरे चरित्र के साथ, चाहे वो पाकिस्तान की बात की जाए या फिर अमेरिका की बात की जाए, ऐसे में कैसे आप रिश्ते अच्छे कर लेंगे?
देखिए ये बात तो हम भी मानते हैं और आप भी मानते हैं, क्योंकि जो विशेषज्ञ हैं, जो इंटरनेशनल विशेषज्ञ हैं इसके मामले में, वो कई कई बार, एक बार नहीं कई बार प्रश्न चिन्ह उठाते रहे और कहीं ना कहीं अमेरिका के खिलाफ जो जो विश्वास की जो परिचय होना चाहिए वो हम लोगों को नहीं मिलता है।
हम्म। हम्म।
फिर भी आपने तेवर की बात करी है, देखिए पाकिस्तान के जो आतंकवादी संगठन है, चाहे वो हमारे देश के अंदर में नक्सल हो, चाहे बोडो के रूप में हो, चाहे नक्सलाइट के रूप में हो, चाहे आतंकवाद के रूप में हो, और चाहे पड़ोसी मुल्क जो हमारे देश को अस्थिर करना चाहता है उसके चाहे तेवर जो भी हो, लेकिन आपको गारंटी के साथ बता रहे हैं, आपको पूरे विश्वास के साथ बता रहे हैं कि जो ये सरकार है इसके भी अपने तेवर है और हमारा तेवर ही हमारा जेवर है, ये हम आपसे कहना चाहेंगे।
ठीक है मनोज जी, ये सरकार है उसके भी अपने तेवर हैं और तेवर हैं तो उनका ये जेवर है, ये ऐसा कहना है अशोक जी का। एक सवाल ये है कि क्या इन हालातों में उस समय रिस्क लिया जा सकता था?
नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, इस देश में आतंकवाद के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस की बात संसद के भीतर भी उठी है, बाहर भी उठी है।
हम्म।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी जब सत्ता संभाली थी तब उन्होंने यही कहा था कि उनकी सरकार आतंकवाद के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पर जोर देगी।
जी।
और मुझे लगता है कि जिस प्रकार से इस विस्फोट पर धमाका हुआ, विस्फोट हुआ और चारों तरफ़ से इसे घेरा गया, ये शायद ज़ीरो टॉलरेंस जो आतंकवाद के प्रति है उसी रणनीति का हिस्सा है। इस पर राजनीति नहीं होनी चाहिए थी, मैं राजनीति पे बोलूँगा भी नहीं।
हम्म।
लेकिन मेरी दूसरी बात है कि पाकिस्तान में बैठा आतंकवादी सरगना सरगना हाफिज सईद लगातार यह बात बोल रहा है कि भारत में आतंकवादी हमले करेंगे, भारत, भारत को परिणाम भुगतने पड़ेंगे। क्या भारत ऐसी स्थिति में भारत के जवान, भारत की सेना, भारत सरकार क्या यह रिस्क ले सकती है कि एक बोट आए, उसे घेरें, फिर उसमें लोगों से पूछे भाई तुम कौन हो, फिर वो बताएँ हम ये हैं, फिर उसके बाद कार्रवाई की जाए? मुझे लगता है कि नहीं, और मुझे लगता है ऐसी स्थिति में जो कार्रवाई इस बोट के खिलाफ हुई वो बिल्कुल सही थी। जहाँ तक आप देखिए पाकिस्तान में दाऊद बैठा हुआ है, लगातार सवाल उठ रहा है।
जी।
जहाँ तक अमेरिकी रिश्तों की बात है तो इसे हमें समझना होगा।
हम्म।
देखिए, भारत आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई लड़ेगा तो किसी दूसरे देश के बल पर नहीं लड़ेगा। भारत को आतंकवाद के खिलाफ लड़ना होगा तो अपने दम पर लड़ना होगा। अमेरिका के अपने रिश्ते पाकिस्तान से होंगे, हमारे अपने रिश्ते अमेरिका के साथ हैं, पाकिस्तान के साथ हमारे रिश्ते।
हम्म।
हम तो आज भी कहते हैं कि आप सीमा पार से आतंकवाद बंद करो, बातचीत करो, शांति के साथ हम भी रहना चाहते हैं, शांति के साथ आप भी लड़ो। लेकिन अगर पाकिस्तान आतंकवाद करेगा तो उसका जवाब भारत को इसी मजबूती के साथ देना होगा।
हम्म।
यही भारत के हित में है। और मुझे लगता है देश के सारे राजनीतिक दलों को एक स्वर में बोलना ही चाहिए कि आतंकवाद के खिलाफ पूरा देश एकजुट है, सारे राजनीतिक दल एकजुट हैं।
हम्म। दुष्यंत जी, इस पर मैं जवाब आपसे लूँगी। प्रश्न मेरा यह है कि आपकी अगर सरकार होती, अगर आ, आपके हाथ में इस वक्त पावर होती देश की और आप सत्ता में होते, तो क्या आप पहले जाँच करते इन हालातों में? सवाल का जवाब।
देखिए, ये जो लोग ये कार्रवाई जो इनको करनी थी, ये कार्रवाई कर चुके हैं। और कार्रवाई करने नहीं, मैं
नहीं, सवाल का जवाब, क्या आप जाँच करते पहले फिर अंजाम दिया जाता? नए साल का मौका होता और 26 जनवरी करीब थी और आतंकवादियों की ओर से जिस तरीके से धमकियाँ मिल रही थी, क्या करती कांग्रेस सरकार?
देखिए, ये लोग ये लोग खुद ये बात कह रहे हैं कि इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, प्रश्न उस पर उठा है।
हम्म।
दूसरा, जो इन्होंने देश को शेयर नहीं किया है,
जवाब नहीं उनके पास।
नहीं, अगर इन्वेस्टिगेशन चल रहा है तो मेरा सवाल यह है कि जिन हालातों को देखकर क्या रिस्क लिया जा सकता था?
मैं मैं आपको मैं आपको बताने की यही कोशिश कर रहा हूँ, आप मेरी बात, आप मेरी बात सुन ही नहीं रहे।
अगर आप रिस्क लेते, अगर आपके केंद्र में आपकी सरकार होती, आप सवाल का जवाब नहीं दे रहे हैं, आप घुमाने की कोशिश कर रहे हैं,
मैं आपको तो नहीं, मैं सवाल का जवाब ही दे रहा हूँ, उससे पहले तो आप प्रवचन देने लगते हैं।
आप आप तो सुन के भी
आप
आप
जवाब नहीं दे रहे हैं।
सवाल का जवाब नहीं दे रहे हैं।
जरा सुन लीजिए, जरा जरा सुन लीजिए जरा, मैं बताता हूँ आपको, जवाब ही दे रहा हूँ मैं आपको।
हम्म।
ऐसा है, जो सरकार रूलिंग है वो सरकार कोई प्रश्न चाहती ही नहीं है कि उससे कोई प्रश्न करे। ये बार बार जो यहाँ कवायद हो रही है, बार बार जो अशोक जी कह रहे हैं और आप कह रही हैं, आप यही कह रहे हैं कि आप सवाल क्यों उठा रहे हैं, तो सवाल अगर नहीं तो छोड़ दीजिए।
मैं ये नहीं कह रही, सवाल का जवाब नहीं दे रहे हैं दुष्यंत जी।
अच्छा, दूसरा एक और चीज है कि क्या देश आप, क्या देश नहीं, सुन लीजिए, एक, एक प्रश्न, एक, एक प्रश्न का आंसर पूरे एक घंटे के उसमें मैंने एक ही प्रश्न किया, क्या देश ये जानना नहीं चाहता कि भाई इन्होंने जो कार्रवाई की है वो आतंकवादी थे?
मेरा सवाल आपसे ये है कि आप रिस्क लेते, आप क्या करते इन हालातों में अगर आपके हाथ में कमांड होती तो?
बात खत्म। इसका जवाब अभी तक नहीं आया। दूसरा, जो प्रवक्ता ने कहा, प्रवक्ता ने साफ साफ कहा
देश ये जानना नहीं चाहता, देश शांति चाहता है। अगर नए साल के मौके पर रिस्क नहीं लिया गया तो शायद ये शांति का प्रतीक है।
तो देश शांति चाहता है, देश तो अगर सरकार ने शांति फैलाई है तो बता दे हमने शांति करने के लिए ये किया था, बोल दे साफ साफ।
अरे भाई टेररिस्ट है, उसको हम
तो वो उसमें क्लियर नहीं करे।
सीधा सा सवाल मैंने आपसे ये
बैठा, टेररिस्ट है, चाहे हम उसको हथकड़ी
देखिए,
किया कि आप क्या
बाँध के
एक जो, जो
करते?
रोके ताकत के साथ रोके, इसमें कांग्रेस को क्या आपत्ति है?
सरकार के मंत्री थे वो कुछ और बोल रहे हैं और जो प्रवक्ता है वो कुछ और बोल रहे हैं। दोनों के जो जवाब है, इन्होंने भी कहा, मनोज जी ने भी कहा, सुदेश जी ने भी कहा, दोनों ने साफ साफ कहा, दो टूक कहा है।
मनोज जी ने तो ये कहा, मनोज जी ने तो ये कहा कि ठीक किया, अगर जिस तरीके के हालात बन रहे हैं रिस्क नहीं लेना चाहिए था।
फिर आप देखो, कहीं ना कहीं बयान, उनके दोनों के बयान कंट्रोवर्सी, उनके जो बयान है वो कंट्रोवर्सी क्रिएट कर रहे हैं। और फिर चलिए छोड़िए, सरकार की तरफ से अगर हमारे अशोक जी भाई हैं, अगर भाई ये ऑथराइज हैं तो ये कह दें कि जी वो आतंकवादी थे तो बात ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें ये बिल्कुल प्रश्न नहीं उठता कि देश की कोई पार्टी, कांग्रेस ही नहीं, कोई भी पार्टी देश की आतंकवाद के, आतंकवादियों के पक्ष में नहीं है। बिल्कुल आतंकवादों को चल देना चाहिए, लेकिन क्या ये प्रश्न नहीं बनता है कि आप बता दें देश को?
अरे वो चाहे छोटी पार्टी हो, क्षेत्रीय पार्टी हो, लेकिन आप लोग कम से कम इतना आप और आप इतने उग्र हो रहे हैं इस बात पे, खाली एक प्रश्न पे ये बताने के लिए आप ब्लेम कर रहे हैं दुनिया भर की सात पुश्ते।
सुदेश जी, दुर्भाग्य देश का। सुदेश जी, दुर्भाग्य ये देश का। जी, उग्र नहीं, क्योंकि सवाल का जवाब आप दे नहीं रहे हैं। मेरा सिंपल सा आपसे सवाल था कि आप क्या करते इन हालातों में, आप क्या करते, क्या आप रिस्क लेते, क्या पहले जाँच करते?
हमने देखिए, हम हम देश को अगर हम हम नहीं, हम कोई रिस्क नहीं लेते। अगर हमें मालूम होता हम कार्रवाई करते हो, कार्रवाई करने के साथ हम पूरे देश को बताते, हम पूरे देश को ये बताते कि हमने इसलिए ये किया, जो ये बताने को तैयार नहीं है।
सुदेश जी, ठीक है, ठीक है, नया साल, नया साल, भारत नया साल मना रहा है, उधर से
और ये इस बात से बड़ा बड़ा नाराज है कि हम क्यों
देखिए
घुसने की कोशिश की जा रही है।
पूछ रहे हैं।
ठीक है सुदेश जी, एक सवाल मेरा यह है कि क्या कोशिश नहीं की गई नाव को रोकने की?
देखिए विपनेश जी देखिए विपनेश जी
कम से कम 50 मिनट तक नाव का पीछा किया, इशारे किए गए कि रुकिए, आवाज दी गई, और कोई ब्लास्ट भारत की ओर से तो नहीं किया गया है, अचानक हुआ उसमें ब्लास्ट है।
बिल्कुल। जी बिल्कुल। देखिए विपनेश जी, ये जो मुंबई में आतंकवादी अटैक हुए थे उसके बाद बहुत सेंसिटिव हो गया कोस्टल सिक्योरिटी।
हम्म।
और मैं आपको याद दिलाऊं, नरेंद्र मोदी जब गुजरात के मुख्यमंत्री थे उस समय भी उन्होंने कोस्टल सिक्योरिटी में बहुत काम किया, क्योंकि उन्हें पता था कि गुजरात को सबसे ज़्यादा थ्रेट था और इस कारण से कोस्टल सिक्योरिटी पर काम किया गया और उसका ये रिजल्ट है, ये सक्सेस है। और ये वो क्या थे क्या नहीं थे ये इंपॉर्टेंट नहीं, इंपॉर्टेंट है कि जो आपने बताया कि सिक्योरिटी ने उन्हें कोशिश की रोकने की और उन्होंने खुद अपने आप को ब्लो कर दिया। तो वो अगर आतंकवादी नहीं थे तो वो रुक सकते थे, वाइट फ्लैग दिखा के अपने आप को सरेंडर कर सकते थे।
बिल्कुल।
ऐसी क्या कंपल्सन्स थे कि उन्होंने सारे सारे एविडेंस को मिटा दिया।
अगर तस्कर होते, मछुआरे होते तो अपने आप को बचाते।
और कांग्रेस के प्रवक्ता का ये कहना है कि हेलीकॉप्टर से जाते बहुत ही इम्प्रैक्टिकल, अनइमेजिनेटिव और ऑपरेशंस में इंटरफेरेंस का ये मामला बनता है, क्योंकि इस तरह की बात आपको नहीं करनी
और ऐसे मौके पर जब देश नया साल मना
वो
चाहिए।
रहा है, त्योहार का सीजन है, और ऐसे में
हेलीकॉप्टर को नहीं उड़ा सकते थे क्या?
नहीं, वो आर्मी जैसे देखिए एक चीज़ आपने देखा होगा इस सरकार के आने का एक चीज़ हुआ है जो एक थोड़ा सा ट्रांजिशन है कि जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं वो फुली ऑथराइज्ड है कि आप एक्ट करिए, और इसके कारण से देखिए कि काफ़ी ज़्यादा रिटेलिएशन भारत की तरफ से हो रहा है जो पहले कम होते थे।
हम्म। हम्म।
तो ये आपको ऑब्जर्व करना पड़ेगा और इसी का शायद नतीजा होगा कि कोस्टल सिक्योरिटी इतनी कॉन्फिडेंट थी कि उन्होंने उसको चार्ज किया और उसके बाद उन्होंने ब्लो किया। इसमें कोई कंट्रोवर्सी दिखता ही नहीं। लेकिन जो इन्होंने बोला ये भी बात सही है कि सरकार के जो नुमाइंदे हैं उनको थोड़ा ना बच के जवाब देना चाहिए, बच के स्टेटमेंट देना चाहिए। और कांग्रेस को मैं कटघरे में नहीं खड़ा कर, सिर्फ इतना है कि इनका जो स्टेटमेंट है ये पाकिस्तान के हाथ को मजबूत कर रहा है, थोड़ा इंतजार करना चाहिए था, कोई हड़बड़ी नहीं करनी चाहिए।
बिल्कुल। बिल्कुल। ये बात तो ये सवाल तो खड़ा हो रहा है सुदेश जी कि ये चाहे कांग्रेस हो, बीजेपी हो या कोई और पार्टी हो, इन मुद्दों पर भी सियासत जमकर होती है।
बिल्कुल हड़बड़ी नहीं करनी चाहिए। इन्होंने हड़बड़ी की, किसी एक न्यूज़पेपर रिपोर्ट के कारण इन्होंने हड़बड़ी की, इन्हें शायद लगा होगा कि शायद इस सरकार को घेर देंगे, पता नहीं क्या कुछ रहा होगा, ये ज़्यादा अच्छा दुष्यंत जी जानेंगे।
ठीक है अशोक जी, अब सवाल मेरा आपसे ये है कि भारत की ओर से कड़ी चेतावनी दी जा रही है, पहले भी दी गई थी और विदेश मंत्री ने भी कड़े शब्दों में सवालों का जवाब मांगा है, मगर कोई फर्क नहीं पड़ रहा है।
मुझे लगता है गलत हुआ ये।
अब क्या करेंगे आप, जैसे को तैसा, या फिर क्या रणनीति है, या फिर सीमा पर खड़े होकर इस तरीके से ही अगर वो कुछ करते हैं उसका जवाब दिया जाएगा, ऐसे कैसे चलेगा सब कुछ? और अमेरिका के हालात क्या हैं वो आप देख चुके हैं।
देखिए विपनेश जी, आप समझ सकते हैं कि जो पाकिस्तान का अंदरूनी हालात है, ऐसे हालात में चूँकि अनकंट्रोल वहाँ से टेररिस्ट हैं।
हम्म। हम्म।
सेना भी वहाँ उसमें इन्वॉल्व है, सरकार भी उसमें इन्वॉल्व है, और हाफिज सईद जैसे बड़े बड़े उग्रवादी संगठन जो हैं, चाहे लश्कर तैयबा हो या जो भी वहाँ है, वो लगातार भारत को धमकी दे रहे हैं कि भारत में टेररिस्ट गतिविधियाँ बढ़ानी है, ब्लास्ट करना, नुकसान करना, ये बढ़ा रही है।
पहली बार नहीं हुआ ये बात, सवाल ये है कि क्या करेंगे अब आप, क्या करेगी भारत सरकार?
देखिए देखिए अब दे, देखिए विपनेश जी,
पाकिस्तान बिल्कुल नहीं माना। पेशावर में जिस तरीके से आतंकी हमला हुआ, लगा कि यहाँ से पाकिस्तान को कुछ सबक मिलेगा, और हमारे तमाम जो पैनलिस्ट थे उनका ये भी मानना था कि ठीक है यहाँ से पाकिस्तान कुछ ना कुछ तो सबक लेगा, मगर कुछ भी नजर नहीं आ रहा है ऐसा जिस तरीके से पाकिस्तान की ओर से हरकत हो रही। अब भारत सरकार क्या इंतजार करेगी या फिर इस तरीके से चलता रहेगा ये सब?
देखिए हम लोगों का देखिए हम लोगों का मानना तो ये है कि अगर कोई दूसरे के लिए कुआँ खोदता है तो उसमें गिरता है।
हम्म।
आज जिस जिस आतंकवाद को पाकिस्तान ने अपने गोद में जन्म दिया है, आज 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 पाकिस्तान, आज वो पाकिस्तान आज वो पाकिस्तान को भी नुकसान कर रहा है और वो पाकिस्तानी आतंकवाद जो है वो हिंदुस्तान को भी नुकसान कर रहा है और जो दूसरे देश है उसको भी कर रहा है।
मगर आप इस बात का इंतजार करेंगे कि पाकिस्तान ने कुआँ खोदा है तो एक दिन गिर जाएगा अपने आप? हम्म।
अब हमारे पास स्थिति ये है कि उन अगर वो फायरिंग करते हैं तो हम चुप नहीं बैठ सकते, अगर वो हमारे देश के नागरिकों को सुरक्षा के भावना से डराते हैं तो हम चुप नहीं बैठ सकते, कार्रवाई तो देखिए करनी पड़ेगी। और और वही
सवाल यही है आखिर कब तक? पाकिस्तान तो नहीं मान रहा और पहली मर्तबा नहीं हुआ है, हर बार ऐसा ही हो रहा है, तो फिर आखिर कब तक, क्या ऐसे ही चलता रहेगा?
देखिए देखिए विपनेश जी, देखिए विपनेश जी, इसका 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 कोई और विकल्प तो है नहीं।
देखिए बौखलाहट पाकिस्तान में विपनेश जी बौखलाहट है और इस बौखलाहट से वो अटैक करेगा।
भाई देखिए बौखलाहट तो उसकी है और उस बौखला उस उस बौखलाहट से
हम्म।
और और आपको याद है जुल्फिकार अली भुट्टो ने कहा था कि हज़ार साल तक हम लड़ाई लड़ेंगे,
अटैक कर रहा है वो।
हम्म।
इंडिया को ब्लीड करेंगे, और ये वही लड़ाई वो लड़ रहा है। लेकिन इंडिया ने अपने स्ट्रेंथ से बता दिया है, देखिए हम लोग छोटे मोटे आतंकवादी घटनाओं से डरने वाले नहीं हैं, होता रहता है, हम लोग मान के चले हैं क्योंकि हम इससे लड़ेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन बात है कि पूरे राष्ट्र को एक होकर खड़ा होना चाहिए, जो वेस्ट में दिखने लगा है, अमेरिका में दिखने लगा है। कोई भी अगर आतंकवादी घटना होता है तो अचानक से लोग स्टेटमेंट नहीं देने लगते, लोग उसके तह में जाने की कोशिश करते हैं।
हम्म।
और मैं दोनों पक्ष को बता रहा हूँ, पक्ष और विपक्ष जो है दोनों को रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए, क्योंकि ये बीजेपी वाले नए आए हैं सत्ता में, कुछ कमिटमेंट के साथ आए हैं, इनको ये, और ख़ास करके बीजेपी के प्रवक्ता लोगों को, इनको तो और सेंसिटिव होना चाहिए, क्योंकि ये रूलिंग पार्टी के प्रवक्ता हैं, आप अपोजिशन में नहीं हैं, आप घिरेंगे।
ठीक है मनोज जी, क्या करना चाहिए? टिट फॉर टेट जैसे को तैसा, क्योंकि तमाम कोशिशें की जा रही हैं, नाकामयाब साबित हो रही हैं, पाकिस्तान मानने को तैयार नहीं है बिल्कुल भी।
देखिए देखिए अपने जन्म के बाद से ही पाकिस्तान और पाकिस्तान के कर्ता धर्ता, पाकिस्तान के जो राजनेता हैं वो इस बात को मान चुके मान चुके हैं, वहाँ की सेना मान चुकी है कि भारत के साथ वो कभी सीधी लड़ाई में नहीं जीत सकते।
हम्म। हम्म।
जो वहाँ बैठे उनके आका हैं वो भी ये समझ चुके हैं कि भारत के साथ सीधी लड़ाई में हमेशा उन्हें मुंह की खानी पड़ी है, चाहे इकहत्तर की लड़ाई हो या बासठ की हो या पैंसठ की हो, हमेशा पाकिस्तान हारा है, हमेशा पाकिस्तान के टुकड़े हुए हैं।
और इस बात को वो लोग अच्छी तरह समझते हैं। लिहाजा ये छदम युद्ध है जो लंबा चलेगा, और छदम युद्ध जब होता है तो वो संयम के साथ लड़ा जाता है। आतंकवाद पाकिस्तान जो पैदा कर रहा है उसके खिलाफ भारत को संयम के साथ लड़ना होगा और जैसे को तैसा जो आपने सवाल उठाया वैसे ही जवाब देना होगा। और मुझे लगता है कि पिछले जो सत्ता परिवर्तन केंद्र में हुआ है उसके बाद से पिछले छह महीने में यह ठीक है कि पाकिस्तान की ओर से सीज फायर का उल्लंघन बढ़ा, सीमा पर फायरिंग बढ़ी, पाकिस्तान हमारे नागरिकों को निशाना बना रहा है, जो रिहायशी इलाके उनको निशाना बना रहा है, उल्लंघन कर रहा है, उसके बावजूद भारत संयम के साथ उसका जवाब दे रहा है।
जी।
ये दुनिया देख रही है पाकिस्तान किस प्रकार से बार-बार भारत को अस्थिर करने की कोशिश कर रहा है।
जी।
लेकिन मुझे लगता है कि जो आपने कहा ये लड़ाई सीधी नहीं है कि फौज भेज दो, ऐसा नहीं है। हमें पाकिस्तान को पाकिस्तान की शैली में ही जवाब देना पड़ेगा। और पिछले छह महीने में भारतीय सेनाओं ने पाकिस्तान को सीमा पर भी जवाब दिया है और हाल में जो बोर्ड की कार्रवाई हुई है यह भी उसी रणनीति का परिणाम है। मैं इसे किसी सरकार की श्रेय और अपश्रेय से नहीं जोड़ूँगा, ना किसी राजनीतिक दल से जोड़ूँगा।
हम्म।
यह एक भारत में हर नागरिक को इस तरह सोचना होगा, हर दल को इस तरह सोचना होगा कि आतंकवाद के खिलाफ और सीमा पार के जो आतंकवादी संगठन है उनके खिलाफ हमें मिलकर यूँ ही तत्परता के साथ लड़ना होगा।
दुष्यंत जी क्या कहेंगे आप, क्या कहना है? ऐसे में जब ऐसे मुद्दे सामने निकल कर आते हैं तो देश यही चाहता है कि आपस में जो पार्टियाँ हैं, नेता मिलकर इस पर काम करें, मगर ऐसा कुछ होता नहीं है।
नहीं, आप गलत कह रहे हैं। जब संकट का समय हुआ है तो देश एकजुट रहा है और पार्टियाँ भी एकजुट रही हैं।
हम्म।
पार्टियों ने बिल्कुल एक तरफा, आप कारगिल की बात करिए, सब पार्टियों ने खुल के साथ दिया, उनका आप करिए, और सारा देश साथ था, पूरा देश का एक एक नागरिक साथ था।
हम्म। हम्म।
और अभी भी आतंकवाद के खिलाफ पूरा देश एकजुट है।
हम्म।
आतंकवाद के खिलाफ कोई ये ना ऐसी पार्टी, पार्टी छोटी है देश बड़ा है, तो देश पूरी तरह एकजुट है। मैं पार्टी से भी आ, आ, आगे की बात आपको कह रहा हूँ, लेकिन अभी भी जरा सुनिए एक, जी भाई साहब आप बोलिए,
फिर ऐसी स्टेटमेंट क्यों?
नहीं, आप नहीं, ये आप पूरा कर लीजिए।
ना बोलिए।
ठीक है दुष्यंत जी आप।
अगर बाय the वे किसी का प्रश्न पूछना ही गलत है तो वो डेमोक्रेसी की पहचान नहीं है। और अगर वो प्रश्न वाजिब भी बनता है, अगर देश ये जानना चाहता है कि आपने किन हालात में ये सब किया, आपने जो कार्रवाई की, आपकी कार्रवाई पे कहाँ क्वेश्चन आ रहा है? आपसे ये पूछा जा रहा है कि आपने कार्रवाई किन हालात में की, क्या कौन थे वो लोग? और फिर ऐसे हालात में जबकि सरकार के मंत्री कुछ और बोल रहे हैं, उनमें दो बयान हैं उनके, और जो सरकार, जो प्रवक्ता है पार्टी के, वो कुछ और बोल रहे हैं। हम इनके साथ हैं, सरकार के साथ हैं, कंस्ट्रक्टिव भूमिका निभाने को तैयार हैं, और देश की सुरक्षा के साथ हम ही नहीं, हम पूरे देश की गारंटी ले, देश का कोई भी नागरिक कंप्रोमाइज इस पर नहीं करेगा, और हम बिल्कुल भी नहीं करेंगे। हम पूरी तरह इसमें देश के साथ हैं, देश की सरकार के साथ हैं।
हम्म।
लेकिन अगर आप लोग इसको ठीक मानते हैं, हम ये जानने के हकदार तो हैं कि आप किन हालात में ये सब कर रहे हैं।
ठीक है मनोज जी आप कुछ कह रहे थे?
नहीं, मैं, मैं, मैं जो दुष्यंत जी ने बात उठाई, जो कांग्रेस पार्टी लगातार बात उठा रही है, बिल्कुल हक है कांग्रेस पार्टी को, कांग्रेस विपक्षी दल है, उनको जानने का हक है, इस देश के हर नागरिक को जानने का हक है कि ये लोग कौन थे, बिल्कुल हक है। लेकिन मुझे, मेरा व्यक्तिगत मत ऐसा है और देश हित में यह मत है कि भाई सवाल पूछने का भी एक तरीका होता है। कहां क्या हम अखबारों के जरिए इस चर्चा को खड़ा करेंगे कि साहब कौन लोग थे, आतंकवादी नहीं थे, तस्कर थे, तस्कर नहीं थे, साहब कौन लोग थे?
क्या हम ये राष्ट्रहित निभा रहे हैं या हम स्टूडियो में बैठ के इसका डिस्कशन करें कि सेना को यह कार्रवाई वहां नहीं करनी चाहिए थी? अरे वहां पर लोग मौजूद थे, जो उचित लगा वो उन्होंने कार्रवाई की। तो मुझे ऐसा लगता है कि बिल्कुल, और दूसरे रास्ते भी होते हैं, विपक्षी दल हैं, उनके पास ये पूरा हक है, उनके नेताओं को वो सीधे फोन मिला के पूछ सकते हैं, बात कर सकते हैं कि आखिर क्या माजरा है। लेकिन ये इस तरह अगर देश में बहस होगी और राजनीतिक दल एक दूसरे को आरोप प्रत्यारोप करेंगे, श्रेय लेने की होड़ लगेगी या अपश्रय की होड़ लगेगी, तो शायद इससे हम आतंकवाद से ईमानदारी से लड़ नहीं पाएंगे और देश हित का ही इसमें नुकसान होगा।
ठीक है सुदेश जी, आखिरी कमेंट आपसे लूंगी, प्रोग्राम को खत्म करना है, समय है नहीं ज्यादा। ये है कि दोहरे चरित्र के साथ कैसे सामना किया जाएगा?
देखिए, बिल्कुल भारत बहुत मजबूती के साथ सामना कर रहा है और इसका सबसे बड़ा देखिए उदाहरण ही है कि इस तरह के इंसिडेंट्स हो रहे हैं।
हम्म। हम्म।
ये नहीं है कि अब देखिए भारत में आके कोई बॉम्ब ब्लास्ट करे और चला जाए, क्योंकि पकड़े जा रहे हैं लोग। आपको पता है अभी अभी पकड़े गए हैं कुछ लोग जो आतंकवादी एक्टिविटीज़ में पाए गए थे लिप्त।
हम्म।
इसका मतलब है कि इंटेलिजेंस एजेंसी सक्रिय हो गई है, भारत जागरूक है।
हम्म। हम्म। ऐसे में सुरक्षा एजेंसी की तारीफ करनी चाहिए।
आ, लेकिन लेकिन जी लेकिन बिल्कुल तारीफ करनी चाहिए और लेकिन राजनीतिकरण बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि इससे पाकिस्तान का हाथ मजबूत होगा।
हम्म।
समय बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी क्वेश्चन को रेज करने का।
बिल्कुल राजनीति नहीं करनी चाहिए और सुरक्षा एजेंसियां तारीफ की हकदार तो हैं कि जिस तरीके से वो नजर बनाए हुए हैं हर गतिविधि पर, काबिल तारीफ है। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा में शामिल होने के लिए। और इसी के साथ यहाँ पर जिस तरीके के हालात भारत में बने हुए हैं और अमेरिका जिस तरीके से अपनी चाल चल रहा है, पाकिस्तान जिस तरीके से चाल चल रहा है, मगर भारत भी यहाँ पर कमजोर नहीं है, हर तरीके से डटकर मुकाबला किया जा रहा है। न्यूज लाइन में अभी इतना ही, आप देखते रहिए channel one न्यूज।
संजय जी गलत किया।